हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे UP B.Ed Counselling 2022 के बारे में कि बीएड की जो ऑनलाइन Counselling होती है वो कैसे होती है, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और Counselling में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, तो पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। बीएड की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी, टेट सीटेट की अपडेट रहेगी, वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर रिजल्ट जिनका अभी भी नहीं शो कर रहा है तो शो कर देगा, टेंशन मत लीजिए। जिनकी स्टेट रैंक नहीं शो कर रही है तो उनकी भी मतलब शो कर देगी, तो आप लोग मतलब ट्राई करते रहें, पूरा रिजल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी लोगों को मैं बता दिया हूं कि आपकी जो Counselling होगी वो आपके जो है स्टेट रैंक के हिसाब से होगी। एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूं, जिनकी स्टेट रैंक एक से बारह हज़ार के बीच में है तो उनको जो है गवर्नमेंट कॉलेज भाई मिल सकता है, ठीक है। नंबर आप लोग मत बताया करें, आप लोग अपनी स्टेट रैंक बताया करें, ठीक है, स्टेट रैंक बताया करें। और बारह हज़ार से ऊपर जिनकी रैंक होगी स्टेट रैंक, उनको जो है भाई प्राइवेट कॉलेज ही मिलेगा, ठीक है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में गवर्नमेंट सीटें जो हैं दस हज़ार ही हैं और सवा दो लाख से ज़्यादा जो हैं टोटल सीटें हैं बीएड की उत्तर प्रदेश में। इस बार जो है सीटें बढ़ी हैं बीएड की। तो प्राइवेट दस बारह हज़ार से ऊपर अगर आपका रैंक है तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। दस हज़ार के अंदर है तो आपको जो है फिक्स है, क्योंकि कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे नहीं लेते हैं तो बारह हज़ार तक थोड़ा चांस रहता है तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। और एक से दो दिनों के बीच Counselling शेड्यूल आ जाएगा, ठीक है। आप लोग परेशान हो रहे होंगे कि हमारी रैंक इतनी है तो किनका कब क्या Counselling होगा, ठीक है, कब हम रजिस्ट्रेशन करेंगे, चॉइस फिलिंग कब करेंगे, हमारा रिजल्ट कब आएगा। तो ये इस तरह का देख सकते हैं आपका जो है एक शेड्यूल आएगा, ठीक है। रैंक वाइज आपकी जो है Counselling होगी, ठीक है। इसमें डेट लिखी रहती है, मैं अच्छे से समझा दूंगा जब डेट आ जाएगी, मतलब शेड्यूल जब आ जाएगा तो मैं अच्छे से समझा दूंगा कि इतनी रैंक से इतनी रैंक वालों की इतने दिन होगी, इतने दिन आपको देखिए प्रोसेस क्या होता है इसका। Counselling में कुछ नहीं करना होता, आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हैं। सबसे पहले करना क्या होता है, रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन में कुछ नहीं, नाम, फादर्स नेम भरना होता है, ठीक है। और जिनका भाई मैं बता दूं नुकसान थोड़ा उन लोगों का होगा जिनकी रैंक अच्छी है, जिनकी रैंक अच्छी है यानी कि दस हज़ार से अंदर जिनकी स्टेट रैंक है और उनका अपेयरिंग था, अपेयरिंग का रिजल्ट नहीं आया है तो उनका नुकसान है, क्योंकि एक महीने Counselling चलेगी तो अंतिम तक में आपका रिजल्ट आएगा तो आप लोग छूट जाएंगे इसमें, तो गवर्नमेंट कॉलेज उनको नहीं मिल पाएगा जिनकी रैंक अच्छी है और जिनका रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है। तो आपको बाद में ही प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। तो रजिस्ट्रेशन होता है, उसके बाद चॉइस फिलिंग। चॉइस फिलिंग का मतलब ये है आपको कॉलेज सेलेक्ट करने पड़ते हैं। मैं आपको बता दूं आपके आसपास जितने भी कॉलेज है वहां से आप लोग कॉन्टेक्ट कर लें, मतलब कॉन्टेक्ट कॉलेज से नहीं करना है, आप आसपास से पता लगा लेना है कि कौन सा कॉलेज अच्छा है कौन सा नहीं अच्छा है, ठीक है। ज़्यादा लूटते तो नहीं है, तो ये ऐसे चीज़ें आपको पता लगानी है, ठीक है। चॉइस फिलिंग आपको करना है।
उसके बाद चॉइस फिलिंग और मौका दिया जाता है अलॉटमेंट, यानी कि जो मान के चलिए 10 कॉलेज आप लोग लॉक किए हैं तो आपके रैंक के हिसाब से एक कॉलेज दिया जाता है, ठीक है। फिर उस कॉलेज में जैसे आपको एडमिशन लेना है तो आपको अपनी बकाया फ़ीस जमा करनी पड़ेगी। ऑनलाइन फ़ीस सारी की सारी फ़ीस कटती है। जब आप लोग अपनी फ़ीस पे कर देंगे पूरी, तब आपका जो है फाइनल एडमिशन हो जाता है। तो ये होता है प्रोसेस, ठीक है। जब ऑनलाइन इसकी Counselling स्टार्ट हो जाएगी 10 अगस्त से, तो मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा, ठीक है, अच्छे से समझाऊंगा और अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है, कि कैसे किया जाता है। उसमें ऑप्शन भी आ जाएगा, ठीक है, पूरा मैं करते हुए चलूँगा, आप लोग भी अपने फ़ोन से कर सकेंगे, ठीक है। चलिए और भी चीज़ें मैं बताता हूँ। यहाँ पे मैं नोट करके रखा था, कम से कम भाई आपको 20 से 25 कॉलेज लॉक करना है। ये नहीं कि मेरी इतनी रैंक है, एटीट्यूड में आप लोग एक ही कॉलेज भर दिए और फिर नहीं मिलेगा, फिर आप लोग कमेंट करेंगे कि इतनी रैंक थी मुझे कॉलेज नहीं मिला है। तो ज़्यादा स्मार्ट नहीं बनना है, कम से कम 20 से 25 आपको कॉलेज लॉक करने हैं, ठीक है। अगर आपको बीएड करना है, साल अपना बर्बाद नहीं करना है, ठीक है, तो 20 से 25 कॉलेज आपको लॉक करना है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स भाई क्या क्या लगेगा, मार्कशीट लगेगी जिनका जैसे अपेयरिंग में था, ठीक है, विदाउट मार्कशीट के आपका एडमिशन नहीं होगा, ठीक है। बैंक पासबुक, बैंक पासबुक इसलिए लिया जाता है जो सत्तावन सौ पचास Counselling की फीस होती है, इसमें से मैं बता दूं पाँच हज़ार जो है कॉलेज की एडवांस फीस होती है। जैसे आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो आपके उसी बैंक अकाउंट में आपका जो पैसा है पाँच हज़ार वो वापस कर दिया जाएगा, ठीक है। तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, जैसे हम Counselling करवाते हैं, हमें कॉलेज मिल जाता है, हम उसमें एडमिशन नहीं लेते हैं तो हमें पैसा वापस आ जाएगा, हमारा पैसा वापस आ जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। आपको कोई भी कॉलेज मिलना नहीं चाहिए, अगर कोई कॉलेज नहीं मिलता है तब आपका पैसा वापस आएगा, ठीक है। अगर कॉलेज मिल गया बाद में एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपका पैसा एक भी रुपये वापस नहीं आएगा, ठीक है। ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और भी गलतियाँ क्या नहीं करनी है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको जो है कॉलेज लॉक करना है। सबसे बड़ी यही गलती लोग करते हैं, एक दो कॉलेज लॉक कर देते हैं, फिर कमेंट करेंगे कि हमें कॉलेज नहीं मिला है, तो ऐसा गलती आपको नहीं करनी है, ठीक है। Counselling प्रोसेस मैं बता दूंगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होता है, चॉइस फिलिंग होता है, उसके बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद फाइनल फीस आपको पे करनी पड़ेगी, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, तीन राउंड में आपकी जो है Counselling होगी, ठीक है। एक फर्स्ट राउंड में, उसके बाद पूल Counselling. पूल Counselling में जो है जैसे जिनका फर्स्ट में नहीं हो पाता है तो वो पूल Counselling में भी अपनी Counselling करवा सकते हैं, और जिनका जैसे पूल में नहीं होता है तो डायरेक्ट एडमिशन में भी अपना जो है ले सकते हैं। जिस कॉलेज में जैसे सीट खाली है तो वहाँ पे आप लोग जाके ले सकते हैं अपना एडमिशन, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं जो जो इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। और जनधन खाते का विवरण आप लोग मत भरिएगा, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है जनधन खाते का विवरण आपको नहीं भरना है, ठीक है। जो फ्री वाला अकाउंट होगा आपके पास तो उसका विवरण आपको नहीं भरना है, नहीं तो आपका पैसा वगैरह जैसे बाद में नहीं आता है, ठीक है। तो आप लोग काम ये करिए, अकाउंट अभी एक न्यू खुलवा लीजिए। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो अकाउंट आप लोग खुलवा लीजिए, ठीक है। अगर ऑलरेडी आपके पास है तो अकाउंट अगर आपके पास पुराना अकाउंट है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि होता ये है जब आपका जैसे एडमिशन हो गया, मान लीजिए आपका ये ज़िला है और आपका एडमिशन जो है दूसरे ज़िले में हो जाता है, ठीक है, दूसरे ज़िले के कॉलेज में हो जाता है, तो फिर स्कॉलरशिप का जब आप लोग फॉर्म भरेंगे तो वही ज़िले का अकाउंट होना चाहिए। तो अगर आपके पास अकाउंट है तो आप लोग लगा दीजिएगा पुराना वाला ही, कोई दिक्कत नहीं होती है। पाँच हज़ार आपका वापस आ जाएगा। बाद में जैसे स्कॉलरशिप इसमें नहीं आया करती है जनधन खाते वाले में, ठीक है। तो अभी वेट कर लीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं बैंक का जो है विवरण आपको दिया जाएगा, देख सकते हैं आप लोग। और जो अपेयरिंग थे उनको जो है अपनी मार्कशीट अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। ओरिजिनल नहीं है, जैसे नेट वाली भी है तो उसको जो है आपको जिस कॉलेज से आप लोग ग्रेजुएशन कर रहे थे तो उस कॉलेज में जाकर प्रिंसिपल से अटेस्ट करवा लेना है आपको, ठीक है, तभी वो जो है वैलिड होगी, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कॉलेज के प्राचार्य या विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार द्वारा सत्यापित ना हो जब तक, ठीक है, स्वीकार नहीं की जाएगी जब तक आपका अटेस्ट नहीं होगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं सारा प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है। ऐसी बीएड की पल पल की अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी, ठीक है। तो जब Counselling इसकी स्टार्ट होगी तो मैं पूरा प्रोसेस और भी अच्छे से बताऊंगा आपको। इसके बावजूद कुछ भी डाउट्स रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.